नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ये टॉपिक मुझे लगा ये टॉपिक आपके लिए काफी इंस्पायरिंग होगा, मैंने इसके लिए अलग सी वीडियो बनाई। आप सब लोग आईएएस बनने के लिए कोशिश कर रहे हो, पढ़ाई लिखाई कर रहे हो। Suhas Yathiraj आईएएस हैं इस समय पे, नोएडा के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, और इन्होंने Silver Medal जीता है paralympics में। इनकी कहानी को देखते हैं, बहुत ही छोटी सी वीडियो होगी। मैं आपको बोलूंगा कि एग्जाम पर्सपेक्टिव से ज्यादा आपको इंस्पायर करने के पर्सपेक्टिव से ज्यादा है ये पर्टिकुलर वीडियो। सोचिए, एक पर्टिकुलर पर्सन जो कि डिसेबल्ड है, उसकी जील ने पहले तो उसको आईएएस बनाया और उसको आईएएस बनाने के बाद उसको पैरालंपियन बनाया और फिर सिल्वर मेडलिस्ट बनवाया इंडिया के लिए। और ऑलमोस्ट आप समझ लीजिए कि फाइनल में ये जीत ही जाते, बीच में हो सकता है कभी-कभी खेलते समय पे लोगों की रिदम बिगड़ जाती और उसके चलते ये हार गए। ओवरऑल फ्रांस ने गोल्ड मेडल जीत लिया, नहीं तो एक समय पे तो गेम में ऐसा लग रहा था कि ये जीत जाएंगे। तो Suhas Lalinakere Yathiraj ये फाइनल में टोक्यो ओलंपिक्स में हार गए 5 सितंबर को। किसने हराया इनको? तो ल्यूकास मजूर ऑफ फ्रांस ने इसको हराया। 38 साल के हैं ये, नोएडा के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं। गेम में आपको पता है 20 पॉइंट्स का गेम होता है, तो 11-10 से ये आगे चल रहे थे, लेकिन बाद में ल्यूकस मेजूर ने काफी अच्छा खेला और 21-15 से इनको हरा दिया। ओके, इनकी बात की जाए, Suhas Lalinakere Yathiraj की 2 जुलाई उन्नीस सौ तिरासी को इनका जन्म हुआ था। Indian professional para badminton player हैं और मेन सिंगल में वर्ल्ड नंबर 2 है। और वर्ल्ड नंबर 1 कौन है? ल्यूकास, ये जो फ्रांस के हैं, ल्यूकास मजूर, जो कि अभी जीते हैं। ओवरऑल सिल्वर मेडलिस्ट हैं in the S L four category in Tokyo Paralympics 2021। Silver medal है, गोल्ड मेडल की सब बात करते हैं, सिल्वर मेडल बात नहीं करते, बट एक सिल्वर मेडल एक आईएएस, एक सर्विन आईएएस को यहाँ पे मिला है। 2007 बैच के उत्तर प्रदेश कैडेट के आईएएस ऑफिसर हैं। Presently he serving as the district magistrate of Gautam Buddha Nagar, Noida, जो नोएडा की जो डिस्ट्रिक्ट है उसको गौतम बुद्ध नगर ही बोलते हैं। नेशनल चैंपियन है ये, पहले भी गोल्ड मेडल जीत चुके हैं मेंस सिंगल कैटेगरी में, second national para badminton championships में जो कि वाराणसी में हुई थी मार्च 2018 में। ज्यादातर इनकी secondary education DVS independent college Shivamogga Karnataka से हुई है। National institute of technology Surathkal, NIT Surathkal काफी फेमस है, वहां से कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग इन्होंने पढ़ी है। तो आप कह सकते हो कि इनका जो कैरियर है it is full of successes. लेकिन क्या आप सोच सकते हैं कि कोई पैरा एथलीट जिसको हर दिन इतनी डिस्क्रिमिनेशन फेस करनी पड़ती होगी वो इतनी अचीवमेंट्स पाएगा? एक आदमी होता है कि चलो अब तो अचीव कर लिया, आईएएस बनने के बाद भी आप में से बहुत सारे लोग बोलोगे कि चलो ठीक है यार बहुत हो गया, अब और नहीं चाहिए। लेकिन यहाँ पे तो अलग ही लेवल पे चले गए। आईएएस तो बने ही बने, अपने काम करने में तो एक्सेल कर ही रहे हैं, कैसे एक्सेल कर रहे हैं वो आगे बताऊंगा, और उसके बाद से इंडिया को स्पोर्ट्स में भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये सबसे बड़ी बात है। इनकी अगर आप अवार्ड्स और रिकॉग्निशन देखो, यश भारती मिला इनको highest civilian honour of UP, best para sports person का अवार्ड दिया था इनको स्टेट गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश ने, memento facilitation by president badminton association of India, overall national sports day 2017 वाले दिन, कब है नेशनल स्पोर्ट्स डे? 29 अगस्त 2017।
He was given special award by honourable chief minister UP for winning international medals for the country. तो काफी सारे अवार्ड्स इनको पहले भी मिल चुके हैं। अच्छा, एडमिनिस्ट्रेशन की फील्ड में भी इनको अच्छे अवार्ड मिले। प्राइम मिनिस्टर के अवार्ड के लिए इनको शॉर्टलिस्ट किया गया था प्रधानमंत्री जनधन अवार्ड में। अच्छी तरीके से चीजों को इंप्लीमेंट करने के लिए ओवरऑल एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट में बहुत हद तक डिपेंड करता है कि गवर्नमेंटल स्कीम इंप्लीमेंट हो रही कि नहीं इंप्लीमेंट हो रही। आप बोलोगे सर प्रधानमंत्री जनधन योजना तो बैंक की स्कीम है, तो उसमें डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट क्या करेगा? तो आपको पता होना चाहिए कि district magistrate is the focal point of administration in a district. एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हर डिपार्टमेंट के लोगों के साथ टच में रहता है, चाहे वो बैंक के लोग हों, चाहे वो पुलिस के लोग हो, चाहे वो सिंचाई विभाग के लोग हो, चाहे वो ये इंजीनियरिंग विभाग के लोग हो, चाहे वो इलेक्ट्रिसिटी कॉर्पोरेशन का चेयरमैन हो। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट सबके कॉर्पोरेशन में रहता है, तो सबको इंस्ट्रक्शन देता है कि भाई ये स्कीम ऐसी ऐसी आई है, इसको ऐसा ऐसा करना है। फिर अपने डिस्ट्रिक्ट में मोबाइल एप्लीकेशन बनवाना, कुपोषण का दर्पण, प्रेगनेंसी का दर्पण, अंडर नरिश्ड चिल्ड्रन और प्रेग्नेंट मदर्स की मदद करने के लिए। ओवरऑल इनको revenue minister government of UP के द्वारा भी अवार्ड दिया गया एक्सीलेंट वर्क इन एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा। ऐसे बहुत से इनको अवार्ड मिले हुए हैं। ओके, तो ये इनके बारे में हमने छोटी मोटी बात देखी। इन्होंने क्या बोला जब इन्होंने जीता तो उन्होंने बोला कि भाई एक स्पोर्ट्स पर्सन के लिए कुछ भी बड़ा नहीं हो सकता कि वो अपनी कंट्री के लिए ओलंपिक्स या paralympics में मेडल जीत के आए। बिल्कुल सही बात। और ये paralympics में Silver Medal जीत के लाए भाई, नो स्मॉल फीट। और सबसे खास बात यह है कि उन्होंने मीडिया को बताया कि मैंने बचपन से कभी अपने आप को डिसेबल्ड देखा ही नहीं। और सबसे खास बात है, इनसे ज्यादा इनके माँ बाप ने इनको नहीं देखा। इनके माँ बाप ने इनको नॉर्मल लोगों के साथ कंपीट करवाया। जैसे दंगल में नहीं कि उस लड़की को जाके लड़कों से भिड़ा दिया कि जाओ लड़ो, उसी प्रकार से ये ऐसा नहीं है कि मतलब ज्यादातर जो डिसेबल्ड कैटेगरी के लोग होते हैं वो एबल कैटेगरी वालों से नहीं लड़ेंगे, और लड़ने भी जाएंगे तो एबल कैटेगरी वाले उनका मजाक उड़ाएंगे, लेकिन इनका नहीं था। इन्होंने बोला कि मैं सबसे लड़ूंगा। और आप इनके पर्सनल अचीवमेंट से देख ही रहे हैं कि ये क्या कर पा रहे हैं। आईएएस तो बने ही बने, अब इंडिया को Silver Medal भी ला के दे रहे हैं। भाई अब इससे ज्यादा क्या ही एसेट होंगे इंडिया के लिए। तो छोटी सी News आपके लिए एक inspiration हो सकती है। आप लोग भी एग्जाम तैयारी कर रहे हैं, भाई थोड़ा एफर्ट मारिए। जब इंसान अब इस पर्टिकुलर केस को देख के आप समझ सकते हो कि definitely a person can achieve anything, तो आप भी can achieve anything. Thank you so much for watching watching friends, have a great day.